धार्मिक ग्रंतों के अनुसार पूरा सावन का महिना केवल महादेव की पूजा करने का ही बताया गया है। अनुसार पूरे सावन का महादेव के अनुसार पूरे सावन का महादेव के विशेश मोहरत है। पूरे महिने का फल प्राप्त हो जाएगा। इसकी और अधिक जानकारी करने के लिए हमने हरद्वार के विद्वान जोतिसी पंडित स्रिदर सास्त्री से बाचित की। इन्होंने लोकल एटिन को क्या कुछ कहा है सुनिये। ये स्रावन मास का पर्वचल्धा है जो लगभग एक महीने का होता है जिसमें पांच सो मार पड़ रहे हैं। अब सभी ने अपने अनुसार भक्ति भाव से भगवान संकर की पूजा करते आ रहे हैं सभी परन्तु बहुत से व्यक्ति ऐसे हैं कि हमारी पूजा भली प्रकार से भी नहीं हो पाई समय नहीं मिल पाया। तो वह सोचते हैं हम क्या कर सकते हैं तो उनको यह मैं प्रामर्स देना चाहता हूँ जो पूर्णिमा से एक दिन पहले अर्था चदुर दसी को सरवार्थ सिध्धी योग आ रहा है जो की सभी कारियों में सिध्धी को परदान करने वाला है अर्था यदि हम भोले नाज जी कि पूजा या किसी भी स्तोत्र का पाठ करते हैं उनके निमित उनको हम प्रसंद करना चाहते हैं भगवान संकर की मंदिर में जाकरके उनकी जो पूजा अर्चना सभी सामगरी के द्वारा और दुगदा विसे करते हैं तो सरवार्थ सिध्धी योग होने के कारण उस दिन क नहीं हजारों गुना फल प्राप्त होता है क्यों क्योंकि सरवार्थ सिध्धी योग में सभी परकार के कारियों में सिध्धी प्राप्त होती हैं और सरवार्थ सिध्धी योग को सभी ढूंडते हैं कि ऐसा मुरत कहीं से मिल जाए तो इसलिए वो विक्ति बहुत ही पुन् संकर की पूजा अर्चना पूरे दिन अगर वह करता है तो उसे संपूर्ण मास का फल प्राफ्ट होता है और उसके सभी मनुरत पूर्ण होते हैं